तो दोस्तों आज हमें एक ऐसी लड़की की जर्णी देखेंगे जो अपने प्रिंस को माउस से वापस इंसान बनाना चाहती है और इसमें उसकी मदद करती है एक नो सिख्या जादूगर तो चलिए शुरू करते हैं तो मूवी की शुरू में हमें एलक्स नाम के एक प्रिंस के बारे में बताया जाता है जिसे एक वीच ने खानदानी दुष्मनी के कारण माउस में बदल दिया और उसकी जगा एक फेक प्रिंस ओलाफ को बिछा दिया फिर एक दिन उनके राजे में एक ऐला नाम के लड़की जिसके साथ उसकी जादूगर दोस क्रिस्टल और वोल्टर और मैनी नाम के दो माउस थे उन्होंने किसी तरह उस विच को मार डाला लेकिन मरते हुए विच ने एला को एक स्टोन में बदल दिया एलेक्स को उसका सैक्रिफाइस देखकर बहुत दुख होता है और वो अपनी लाइफ पावर उसे दे कर वापस माउस बन जाता है तब से एला और उसके फ्रेंड्स कोई ऐसा तरीका ढून रहे है जिससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सके ऐसे ये एक दिन क्रिस्टल भागती हुई एला के पास आती है और बताती है कि उसने श्राप को तोड़ने वाला स्पेल ढून लिया है इसके लिए वो उने कुछ चीजे लाने को बोलती है जैसे ब्लैक फैदर, रेंबो एग और ब्लू फ्लावर का स्टैमिन इन सब को मिला कर वो एक मैजिकल पोशिन बनाती है लेकिन एलेक्स पर इसका कोई असर नहीं होता और उल्टा वो उसे घायल कर देती है क्रिस्टल समझ जाती है कि अभी वो एक परफेक्ट जादुगर नहीं बन पाई है और इसलिए उसके स्पेल सच्छे से काम नहीं कर रहे तब ही उसकी नजर स्पेल बुक के ओथर पर पड़ती है जिसका नाम डॉक्टर नोईटोल है और उन्हें लगता है कि वो शायद उनकी मदद कर सकता है एला एलेक्स से वहीं पैलेस में रुखने को कहती है और अपने दोस्तों के साथ उस ओथर के घर पहुच जाती है वो देखते हैं कि उसका घर मैजिक से भरा हुआ है लेकिन बहुत बुलाने पर भी वो उनके सामने आने से मना कर देता है तब हैला उसे सारी बात बताती है और उसकी प्रॉब्लम सुनकर वो उनसे मिलने को तयार हो जाता है वो देखते हैं कि ये डॉक्टर असल में टोटोईज है और उसे अपने नॉलज़ पर बहुत ही घमंड है थोड़ा भाव खाने के बाद वो फाइनले उन्हें एक लू देने को तयार हो जाता है और बताता है कि तुम्हारी मदद लाइफ स्टॉण नाम का एक जैम ही कर सकता है जो समुंद्रपार फोरस क्वीन के कैसल में रखा हुआ है लेकिन साथ ही वो उन्हें वोन भी करता है कि वहां तक पहुँचना बहुत मुश्किल है और अगर तुम क्वीन तक पहुच भी गए तो वो तुम्हें लाइफ स्टॉण का भी नहीं देगी क्रिस्टल को लगता है कि वो बस उन्हें पेफकूब बना रहा है लेकिन एला उसे वहां तक मोशने में अपनी मदद करने को कहती है तब डोक्टर उन्हें बताता है कि मेरे बैक्यार्ड में एक लाउड रहता है और अगर तुम उसे मना सको तो वो तुम्हें समुंदर के पार ले जा सकता है ये सुनकर वो सब उस लाउड से मिलने जाते हैं और जल्दी ये उसमें और क्लाउड में दोस्ती हो जाती है एला फाइनली उसे अपनी जर्नी के लिए तयार कर लेती है और ये देखकर क्रिस्टल उदास हो जाती है आगे हम उन सब को उस कैसल के और जाते वे देखते हैं और एला नोटिस करती है कि क्रिस्टल का मूर अचानक से खराब हो गया है। एला उससे इसका कारण पूछती है जिस पर क्रिस्टल बताती है कि शायद वो अपने ग्रूप के लिए एकदम यूजलेस है और यहां तक कि अपना मैचिक भी ठीक से नहीं यूज कर पाती। उसे लगता है कि वो कभी एक परफेक्ट जादूगर नहीं बन पाएगी और शायद अब उसे जादू करना छोड़ देना चाहिए। तब एला उसे समझाती है कि इनसान को कोशिश करना कभी नहीं छोड़ना चाहिए और वो उसे खुद पर यकीन रखने को बोलती है। पेड़ की मदद से फाइनली वो उस कैसल तक पहुच जाते हैं और देखते हैं कि दो अगार्स महां की पहरेदारी कर रहे हैं। क्रिस्टल अपने मौस फ्रेंड के साथ उनका ध्यान बठकाती है और पीछे से एला उस कैसल के अंदर चली जाती है। वहाँ उसे फोरस्क्वेन का रूम दिखाई देता है जिसमें कुछ हजीब सी स्टैचूस रखे हुए हैं। तब ही एक लेंप जिन्दा होकर उसके सामने आ जाता है और कहता है कि तुम शकल से मुझे एक चोर लग रही हो। वो एला से खुद को अपने साथ ले जाने को बोलता है और कहता है कि मैं रास्ते में तुम्हारे बहुत काम आऊंगा। देखते ही देखते वो दूसरे स्टैचूस भी एला से यही रिक्वेस्ट करने लगते हैं जिसमें एक जीनी और एक मैजिकल कार्पेट भी है फिर एला गलती से एक मैजिकल पेंटिंग में चली जाती है और एक के बाद एक उसे वहाँ कई खतरों का सामना करना पड़ता है तब ही उन्हें फोरस क्वीन के आने की आवाज सुनाई देती है और एक लेडी एला को पेंटिंग से बाहा निकाल देती है लैम्प उसे जल्दी से एक अलमारी में चुपने को कहता है और तब ही क्वीन अपने रूम में आ जाती है वो समझ चाती है कि यहाँ जरूर कुछ गड़बड हुई है और अपने मैचिक से एला को अलमारी से बाहर निकाल लेती है वो एला से इस तरह यहाँ आने का कारण पूछती है और तब ही उसे ढूंटते हुए क्रिस्टर और वो माउस वहाँ आ जाते हैं क्वीन को लगता है कि यह सब शायद यहाँ चोरी करने थी क्योंकि लाइफ स्टोन को तो डेजर्ट कुइन ने पहले ही चुरा लिया है तब एला उसे एक डील करती है कि अगर हम लाइफ स्टोन को वापस ले आएं तो आप हमें उसे अपने फ्रेंड पर यूज करने दोगी फोरेस्ट कुइन उन्हें समझाती है कि डेजर्ट पाने को तयार हो जाती है फिर वो उन्हें आगे जाने के लिए एक मैप देती है और लेंप को एक कड़े में बदल कर एला के हाथ पर बांद देती है ताकि वो उन सब पर नजर रख सके आगे का सीन्ड डैजर्ट कैसल का है जहां ओलाफ इस सारे प्लैन की जानकारी सकता हूँ बदले में आपको मेरा किंग्डम पाने में मेरी मदद करनी होगी और डेजर्ट क्वीन भी इसके लिए तयार हो जाती है इधर आगे बढ़ते हुए एला को एक शोटकट नजर आता है लेकिन क्रिस्टल को लगता है कि उन्हें इस रास्ते पर आगे नहीं जाना च जाती है और क्रिस्टल गुस्टे में उन्हें छोड़कर चली जाती है यहीं हम अलाफ को देखते हैं जो छुपकर उन पर नजर रख रहा था और वो क्रिस्टल से मिलने उसके पीछे जाता है आगे एला और उसके साथियों को एक हर्ट दिखाई देती है जिसमें धेर सारा खाना रखा हुआ है तब ही एक पिंजरा एला को कैद कर लेता है और पता चलता है कि ये एक शेतान विली का घर है वो वोल्टर को पकड़ कर खाने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि वोल्टर को उसकी बनाई डिशिस बहुत पसंद आई है ये देखकर उसे बहुत में होगी उधर ओलाफ क्रिस्टल से मिलने आता है और उसे बताता है कि तुमारे दोस्तों को तुमारी स्किल्स की कोई कद्र नहीं है और अकर तुम डेजर्ट क्वीन के साथ मिल जाओ तो वो तुमें एक पावरफुल जादूगर बना देगी क्रिस्टल भी उसकी चलाकी को नहीं समझ पाती और डेजर्ट क्वीन का साथ देने को तयार हो जाती है इधर एला और मौसिस का सामने एक बेर से होता है और इससे पहले कि वो उन्हें चोट पहुचा पाए एला उसे अपने यहां आने का कारण बताती है बेर उसका दोस्तों के लिए प्यार देखकर आई हो गई थी और रव वो सब कुछ बुला कर उसे दुबारा मिलना चाहता है एला समझ चाती है कि अपनों से अलग होना ही दुनिया का सबसे बड़ा दुख है और यह सोचकर उसे क्रिस्टल का ख्याल आता है और वो वोल्टर और मैनी के साथ उसे डूनने निकल जाती है और लाव भी डेजर्ट में उन्हें देख लेता है और क्रिस्टल की मदद से वो उन तीनों को एक स्पेल में कैद कर लेते हैं एला भी क्रिस्टल को उसके साथ देख कर बहुत हैरान होती है और उसे समझाती है कि तुमें इस आदमें पर विश्वास नहीं करना चाहिए ले अदि ही क्रिस्टल एक पावरफुल जादूगर बन जाएगी एला एक बर फिर उससे माफी मांगती है और कहती है कि तुम्हारे भीना हम यहां तक कभी नहीं पहुंसकते थे और तुम अभी भी हमारी टीम का एक एहम हिस्सा हो ये सुनकर क्रिस्टल को अपनी गल्दी का ए हैसास हो जाता है और अपने दोस्तों को अजाद करके वो अलाव को इस पैल में कैद कर लेती है आगे वो एक लंबा रस्ता तैकर के उस कैसल तक आते है जिस तक जाने के लिए उन्हें एक ब्रीज क्रोस करना होगा लेकिन जैसे ही वो उसकी सेंटर में आते हैं वो ब्रीज को हरा बरा करना चाहती हूं और यही मेरी डेस्टिनी है एला उससे किसी और तरीके के बारे में पूछती है जिस पर क्वीन कहती है कि मुझे अपने काम के लिए एक जादूगर की जरूरत है और अगर क्रिस्टल यहां रहने को तयार हो जाए तो मैं तुम्हें वो लाइफस् आजए लग्वरकी उसके हाथ में वो लाइफस्टोन देती है लेकिन पता चलता है कि यह सब उसका एक प्लैन था और उसने क्रिस्टल को अपने सपयल में बांध लिया है उसे कंड्रूल करके वो एला को पहाड़ी से नीचे गिरा देती है और क्रिस्टल को अपने साथ कैस के और चड़ने लगती है उधर डेजर्ट कुइन क्रिस्टल से एक बार फिर सोचने को कहती है और बताती है कि मैं तुमारा परफेक्ट जादुगर बनने का सबना पूरा कर सकती हूं लेकिन क्रिस्टल ऐसा करने से मना कर देती है तब ही एला और उसके माउस महां आते हैं और क्रिस्टल को बातों में उलजा कर लाइफ स्टोन को चुरा लेते हैं क्रिस्टल भी स्पेल तूटने से आजाद हो जाती है और वो सब कैसल से बाहर आ जाते हैं डेजर्ट क्रिस्टल गुस्से में उन पर अटेक करती है जिसके लगती ही क्रिस्टल एक डॉल में बदल जात फोरेस्ट क्वीन एला से वो लाइफ स्टॉन लाने को कहती है क्यूंकि उसके बीना वो डेजर्ट क्वीन का मुकाबला नहीं कर पाएगी और ये सुनकर एला तुरंतु से डूनने निकल जाती है पता चलता है कि वो लाइफ स्टॉन मैनी के पास है लेकिन तभी उनके सामने पहाड़ी से नीचे गिरने लगती है लेकिन इससे पहले कि वो लोग नीचे जमीन से टक्राएं क्लाउट वहां आकर उन्हें बचा लेता है और बताता है कि डॉक्टर ने उसे उनकी मदद करने भेजा है फिर वो उड़ते हुए वापस कैसल की और आते हैं और देखते हैं कि डैजर्ट क्वीन भी उसे पकड़ने आ रही है तब ही फोरेस्ट क्वीन एला के हाथ में बन्ने उस लैंप को एक्टिवेट करती है और उसकी रोशनी डैजर्ट क्वीन को चकाचोंद कर देती है लाइफ स्टोन भी फाइनली फोरेस्ट क्वीन की चड़ी तक पहुंच जाता है और वो desert queen को उड़ाकर दूर फैंक देती है आगे हम उन सबी को forest castle में देखते हैं जहां queen उन्हें बताती है कि वो Alex और crystal में से किसी एक को ही ठीक कर सकते हैं तब Alex उस से crystal को जिन्दा करने को कहता है क्यूंकि उसकी यह हालत उसी की वज़ा से हुई है और Ella को भी उसकी की बात माननी परती है फिर क्वीन स्टॉन की पावर से क्रिस्टल को ठीक कर देती है और हम देखते हैं कि वो इस बार एक नए रूप में है क्रिस्टल रैलेक्स को माउस के रूप में देखकर बहुत हायरान होती है और तब forest queen उसे सारी बात बताती है और ये सुनकर crystal को बहुत दुख होता है आगे queen उसे बताती है कि life stone ने तुमारी magical power को बढ़ा दिया है जिससे तुम भी एक perfect जादूगर बन चुकी हो और अब तुम फिर से अपना पहले वाला spell try कर सकती हो crystal भी ये सुनकर खुश हो जाती है और अपने दोस्तों से spell की चीजों को फिर से कठा करने को बोलती है finally उसके spell से Alex फिर से इंसान बन जाता है और इसी के साथ हमारी ये movie भी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये movie पसंद आई हो तो प्लीज हमें like and subscribe करना ना भूले thank you